हलो नमश्कार सबको सुखीज अडियूशन्स में आपका सवागत है आपका जो चल रहा था वह है कि हमारे पास mcqs चल रहे थे solid state physics के ओपर तो जो जी आज वाला वीडियो यह आपका लास्ट वीडियो है इसके बाद आपके solid state के जो mcqs फिनिश हो जाएंगी और उसके बाद हम एक next वाला जो उनिट है वह स्टार्ट करेंगे तो देखी कोशन कहा है कहते है thermocouple consists of तो thermocouple होता है जो वह उसमें क्या होता है यह option है two dissimilar metals तो disimilar metals सी है metal अंड semi-conductor d है metal एंड इंसुलेटर तो जो हमारे पस thermocouple होता है उसमें हमारे पास क्या होती है two to dissimilar matter होती है ठिक है तो thermocouple होता है ठिक है temperature के उपर इसका काम होता है कि इसमें कपल है तो मतलब होती है तो दो चीचू होती है उसमें कूinski होती है तो इसके पास आपका राillyट ऑप्षण आएगा य तो जैसा क्षी से सीमिलर मैंट्स बीतर्ट होटीविटि उहों मीटर और पर मीटर मेसे होते हैं और रस्पेयंटर उते हैं तो अंगर उक्ट बोल देते हैं उसको साइम company बोड देते हैं तो इलेक्रिकल कंड़क्टिविटी एक के फाइव एंग्स्रों हैं ऑट की एट्रोम है। ठीक है। ऐसी की boss जो एंगल है वह आपके पास 90 है। ठीक है। अल्फा 90 है। बिटा 65 डिगरी' है और गमा आपके पास 54 डिगरी है। ठीक है जी। गमा 54 डीगरी, तो इसमें आपके पास राइट ओप्षन क्या आएग़ twy तो बताईए इसमें आपके पास right option क्या आएगा A, B और C ये भी equal नहीं है ठीक है और जो आपके पास alpha, beta और gamma है ये भी आपके पास नहीं equal है ठीक है alpha, beta और gamma है वो भी आपके पास equal नहीं है तो इसमें आपके पास कौन सा option आएगा ठीक है ये crystal system मैंने आपको करवाए थे ठीक है तो आपने इसमें से देख के बताना है आप लोगों ने खुद बताना है ठीक है आप लोगों ने खुद बताना है कि इसमें कौन सा आएगा ठीक है तो चो लोग बताई देते हैं ठीक है वाला जिसमें a b c 6 ओर त्रीनों भी उतली और उर ओर अलफा बिटा और गामा भी नहीं BRE benefit कि यह हमारे पास होता है ट्राय क्ष्च्ट्छर के यह होता है मरे पास ट्राय क्लीनिक श्ट्छर तो आपका इसके तो इसमें हमारे पास क्या आता है कि जो इसमें से जो मगनेटिक फिल्ड है उसको क्या करता है ठीक है तो अगर टोटली एक्सपैल आउट करता है तो हमारे पास क्या आता है क्या उप्षण है तो आपका राइट ऑप्षिन आएगा सी टाया मगनेटिक लिए ठीक है नेक्स कायती अनर्जी ओफदा लैटीस वाइबरेशन इस इसको क्या बहुते है इसमें पर एफ फोनों दी है लब्टोन इसमें जो में पास राइट ऑप्षन होती है ठीक है इसमें क्वांटा आता है लैटिस वाइब्रेशन में वह मारे पास आता है फोनोन तो राइट ऑप्शन के आएगी सी फोनोन नेक्स्ट कोशन देखिए कहते इन सुपर कंडॉक्टर्स दी इनर्जी गैप इस ड्यू टू कहते जो सुपर कंडॉक्टर्स होते हैं इन में जो एनर्जी क्या आता है सुपर कंडॉक्टर्स में वह आता है हमारे पास इलेक्ट्रों इलेक्ट्रों इंट्रेक्शन की वजह से आता है ठीक है तो इसको जो जो कंसेप्ट है यह इसका लैटिस वाइब्रेशन वाला अपने दिमाग में लेके नहीं चलना जो सुपर कंडॉक्टर्स मे energy gap आता है हमारे पास 3 gap बनते हैं forbidden energy gap valence band ना conduction band तो वो energy का आता है जो valence band और conduction band के बीच में वो किसकी वज़े से आता है हमारे पास electron electron interaction की वज़े से आता है तो इसका right option होगा आपके पास B चीके next के कहते which one of the following cannot be explained by considering harmonic approximation for the lattice vibration in the solids कहते इन में से कौन सा कौन सा जो approximation है जिसमें हम harmonic oscillator नहीं मानके चलते हैं थीके हमने तीनों laws किये थे डिवाई लो आइंस्टाइन लो ठीक है डूलंग और पिटिट लो तो इसमें कौन सा है जिसमें हम जिसमें हम यह नहीं मानके चलते कि जो हमारे पास atom है वो as a harmonic oscillator cannot be explained by considering the harmonic oscillator for the lattice vibration ठीक है कौन सा नहीं कौन सा हर्मोनिक को स्वोलिड को स्वोलिड में जो atom है उसको harmonic oscillator मानके नहीं मतलब हम लेके नहीं चलते ठीक है कौन सा explain नहीं हो सकता इसमें हमारे पास जो राइट option आएगा आपके पास राइट option आएगा आएगा आपके पास दी ठीक है जी नेक्स कोचन देखिए कहते है इसका temperature के साथ क्या effect होता है फेरो मगनेटिक सबस्टांस में हमारे पास जो तो मगनेटिक सब्सक्राइबिल्टी होती है और जो क्योड़ी temperature होता है इसका हमारे पास क्या क्या relation क्या होता है ठीक है यह option है C over T minus T C T is less than T C के लिए C over T minus T C for T is greater than T C के लिए C over T plus T C for T is greater than T C D है आपके पास C over T plus T C for all temperature ठीक है तो इसमें जो आपका right option है वो है C over T minus T C for T is greater than T C ठीक है जो temperature है वो हमारे पास क्या होगा critical temperature से जादा होगा ठीक है उसके लिए मारे पास relation क्या हैगा C over T minus T C clear ठीक है ठीक है नेक्स देखे कहते है valence electrons do not determine the following property of the metal कहते है जो valence electron है वो इन में से कौन सी property को नहीं determine कर पाते यह है thermal conductivity अलेक्टिकल conductivity B है thermal conductivity C है shear modulus और D है आपके पास metallic cluster ठीक है तो जो हमारे पास valence electrons होते है वो thermal conductivity को directly नहीं determine कर पाते ठीक है metal में ही जो हमारे पास valence electrons होते है उसकी thermal conductivity को directly नहीं measure कर पाते ठीक है तो इसमें आपके पास right option आएगा B option क्लियर ठीक है नेक्स के कहते है इना consider f x-ray diffraction with from a crystal with the FCC lattice the lattice plane for which there is no diffraction peak कहते कोई भी diffraction peak नहीं आई चाहिए अगर हम कहते है कि कोई भी diffraction peak नहीं आई चाहिए तो हमारे पास जो डी होगा distance वो क्या होना चाहिए minimum होना चाहिए ठीक है तो अगर हम इसको calculate करेंगे ठीक है fcc lattice के लिए calculate करते हैं ठीक है तो हमारे पास जो right option आएगी वो आपके पास आएगी d option ठीक है इसको calculate कर ले ना आप लोग खुद लोगी ठीक है तो इसके पास आपकी right option आएगी डी option ठीक है 311 वाला नेक्स सेखें तो कहते है तो हमारे बास होल कोफिशंट होता है होल कोफिशंट वाला जो टॉपिक है वो बहुत टीक है चार्ज और मास के उपड़ डिपेंड करता है ठीक है एफेक्टिव चार्ज केरियर मास और के उपड़ डिपेंड करता है तो जो होल कोफिशंट आरह चो होता है सोडियूम का वो मारे पास डिपेंड करता है चार्ज केरियर डिपेंड करता है तो आपके पास लाइट ऑप्षण आएगा सी दे चार्ज carrier density only next एक है कहते in an insulating solid which one of the physical phenomena is consequences of poly exclusion principle कहते जो दिये गी है नीचे options ionic conductivity, pharamagnetism, paramagnetism और pharoelectricity इन मेंसे कोँ सा poly exclusion principle का consequence है ठीक है which of one the insulating solid में कोँ सी जो property है जा कोँ सा phenomena है वो poly exclusion principle के consequence है ठीक है तो जो paramagnetism होता है वो हमारे पास किस वज़े से आता है poly exclusion principle की वज़े से आता है जो paramagnetism behavior होता है वो किस की वज़े से आता है हमारे पास poly exclusion principle की वज़े से आता है तो आपका right option होगा c next एक है कहते है super conducting ring is cooled और यह question बहुत important है यह वाना कोशिन 85 वाल कहते हैं अगर सुपर कंडक्टिंग रिंग है ठीक है उतको कूल किया गया है मगनेटिक फिल्ट की प्रेजर समें और ग्रीटिकल तेमपरेचर के नीचे थीक है तो जम ग्रीटिकल टंपरेचर के नीचे जब हम कहते हैं कि हम् क्रिटिकल टंपरेशर के बिलुकुल को कोशन किया था उपर कोशन किया था कि क्रिटिकल टंपरेचर के बिलो हम जब इसको कूल करते है तो वह क्या बन जाता है डाय मगनेटिक बन जाता है डाय मनेटिक मतलब अपने इस अपने में से मगनेटिक फ्लक्स को पास नहीं होने देता बिल्कुल एक्सपेल आउट कर देता है तो फिर मगनेटिक फ्लक्स क्या हो जाएगा हमारे पास जीरो ही होगा ना ठीक है तो आपके पास राइट ओप्शन क्या आएगा देख सेके कहते विच वन ओफ दा फॉल्विंग इस नोट ट्रियू सही नहीं पहलें क्योंकों सही नहीं है ऊप्षन टाइप बन सूपरकंड़क्ट्र इस कंप्लीट्ली डाया मगनेटिक को चीज़ंडी फोलग करते हैं तो एंट तो ट्रिक हैं उप्शन है टाइप्टु ता इस अटाइप टूसर टाइप टूस उपरगंड़क्टर एक्सि को मतलब एक्सिबाट इसको लेते हैं तो यह कल Beast क Artemis jestem जो मिजनर्फेक्ट होतास है यह गलत है यह जी çीज गलत है यह वाला ओप्शन मेस समय हमिक उप्शन ही निकाले ती चल疑ने डाय नहीं ऐस detta झो क्या हुआ है क्या क्याया क्या है मिजनर आफेक्ट इस हाず अप्लाई करते हैं एक फर्स्ट हमारे पास क्रिटिकल मगनेटिक फील होता है जिसको एक सेकंड क्रिटिकल मगनेटिक फील होता है इससे नीचे ही मिजनर फेक्टर फोलो होता है उसके बाद नहीं होता है तो इनने यहां पर लिखा हुआ है अप्टू नहीं आएगा बिलो आएगा तो बिलो के लिए ठीक है बट अप्टू के लिए यह नहीं है ठीक है जी के जी और इसलिए साथ आपका जो कोश्टन्स है वो फिनिश होते हैं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको मैक्सिमुम से मैक्सिमुम आप लोग शेर और लाइक करेगा थैंक्यू थैंक्यू अब्रिवाण